आज मैं आप सभी लोगों के लिए Aloo Baingan के चोखे में पड़ने वाली टेस्टी चटनी की रेसिपी दिखाने जा रही हूँ, जिसे आप इस तरह से Silbatte पर भी बना सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने टमाटर, लाल मिर्च, हरी मिर्च, कली वाली खटाई, हरी धनिया, लहसुन, अदरक, इन सभी चीज़ों को एक कप पानी डालकर और साथ में नमक डालकर मीडियम फ्लेम पर एक सीटी आने तक बॉयल कर लिया है और इसे सिलवट में निकाल लिया है। अब इसे हल्के हाथों से पीसूँगी ताकि ये चटनी खाने में बहुत ही टेस्टी लगे। इस चटनी को हमें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। तो इसी तरह से मैं इसे पीस लूँगी। आप इस चटनी को अपने मनपसंद आलू के भरते में या फिर Aloo Baingan के bharte में बनाकर डाल सकते हैं या फिर दाल चावल रोटी के साथ में भी इसे बनाकर खा सकते हैं। तो इस तरह से मैंने इस चटनी को पीस लिया है, आप देख सकते हैं। और अब इसे एक कटोरी में निकाल लूँगी। तो आप सभी लोगों के लिए Aloo Baingan के bharte में पड़ने वाली टेस्टी चटनी बनकर तैयार है। अगर आपके पास कली वाली खटाई नहीं है तो आप इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। अगर आप सभी लोगों को मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें।